Hello friends, welcome to our channel. Treadmill test या TMT या exercise stress test. दोस्तों क्या होता है exercise test, क्या होता है TMT, क्या होता है treadmill test. दोस्तों हम लोग के मेडिकल साइंस में बहुत सारे लिटरेचर है, बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड टर्मिनोलॉजी है, बहुत सारी बुक्स हैं जिसको आसान भाषा में आप तक लाना, आपको उसको ईजी वर्ड्स में पाँच मिनट दस मिनट में समझा देना हमारे इस चैनल का उद्देश्य है। तो उसी उद्देश्य के तहत हम लोग आज का जो टॉपिक है TMT Test या treadmill test मैं लेके आया हूं। मेरा नाम है Dr. Vaibhav Pratap Singh और मैं आप लोगों का वेलकम करता हूं हमारे चैनल Friendly Doctor पे। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं treadmill test जैसा या TMT जैसा कि नाम में ही छिपा है, ये treadmill होती है। आप लोग वाकिफ होंगे, बहुत सारे लोग यूज करते होंगे, जिम जाते होंगे। तो ये treadmill का टेस्ट है, treadmill मशीन पे होता है। तो दोस्तों इस तरीका सा ये तो अपना जिम की treadmill है, बट जो टेस्ट होता है सिमिलर इक्विपमेंट होता है। उसमें ये पेशेंट है, ये इक्विपमेंट है, treadmill है, और इसमें जो स्पेशल बात होती है, ये जो treadmill होती है इसको incline किया जा सकता है, इसका स्लोप बढ़ाया या घटाया जा सकता है, ठीक है। और ये किसी डॉक्टर या टेक्नीशियन के सुपरविजन में टेस्ट होता है और साथ ही साथ इसमें हम ECG, blood pressure और, और भी कुछ चीज़ें जो हैं वो हम लोग मॉनिटर करते रहते हैं। ये सब ECG लीड्स लगी हुई हैं, पेशेंट के चेस्ट पे ECG लीड्स लगी हुई हैं और ये प्रॉपर तरीके से यहाँ पे ECG हो रहा है और एक टेक्नीशियन ऑब्जर्व कर रहा है। तो ये तो दोस्तों जब आप कराने जाएंगे तो आपको कहीं ना कहीं इस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर, इस प्रकार की मशीन मिलेगी और ऐसे आपको टेस्ट कराना पड़ेगा। तो दोस्तों क्यों कराना चाहिए टेस्ट, क्या इंडिकेशन होता है? तो दोस्तों heart में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, जिसमें एक होती है coronary artery disease, यानी कि जो heart की जो ब्लड वेसल्स होती हैं, जो उनकी स्टडी कि उसमें कहीं ब्लॉकेज है या नहीं है, ठीक है। तो इसको आइडेंटिफाई करने के लिए treadmill test किया जाता है। तो चेस्ट पेन है या कोई भी सस्पिशन है, अगर आप डायबिटिक हैं या कोई भी डाउट है कि आपको कोरोनरी आर्टरी या heart की आर्टरीज में कहीं ना कहीं ब्लॉकेज का अगर डाउट हो रहा है, तो ये टेस्ट बहुत हैंडी है। और आजकल हेल्थ चेकअप्स में, जो प्रीमियम हेल्थ चेकअप्स हैं उसमें काफ़ी कॉमनली ये TMT का टेस्ट यूज़ किया जाता है और ये मोटा-मोटा बता देता है कि आपका heart हेल्थ, कार्डियक हेल्थ आपकी अच्छी है या कहीं ना कहीं आपको coronary artery में ब्लॉकेज है। तो दोस्तों ये coronary artery disease को पकड़ता है और ये टेस्ट मेडिकल में कोई भी टेस्ट हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होता है, थोड़ा-थोड़ा प्लस एंड माइनस, कोई टेस्ट अच्छा होता है, कोई टेस्ट थोड़ा इंफीरियर होता है। किसी टेस्ट में जो टेस्ट किसी एक चीज़ में इंफीरियर हो, किसी और चीज़ में अच्छी इंफॉर्मेशन दे देता है। तो कहीं ना कहीं कोई भी हंड्रेड परसेंट ऐसा एब्सोल्यूट टेस्ट नहीं होता है मेडिकल साइंस में। उसी प्रकार ये भी परफेक्ट नहीं है, इसकी सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव परसेंट सेंसिटिविटी और स्पेसिफिसिटी है, यानी कि पच्चीस से तीस परसेंट ये फॉल्स पॉजिटिव या फॉल्स नेगेटिव कई बार हो सकता है।
तो दोस्तों कैसे क्या क्या तैयारी करके जाएंगे अगर आपको treadmill Test कराना है? पहले तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता है, it ranges from fifteen hundred rupees से लेके तीन हज़ार पैंतीस सौ रुपये तक का ये टेस्ट होता है। और इसमें आपको सिंस आपको exercise करनी होगी, आपको बहुत तेज स्पीड में वॉक करना होगा, तो आप it is preferred कि आप तीन से चार घंटा खाली पेट रहें और सिर्फ अगर लेना है तो थोड़ा बहुत पानी ले सकते हैं। और आपका सिंस ECG होगा तो आपको लूज क्लोथ्स या तो हॉस्पिटल वाले प्रोवाइड कराएंगे, या अगर आप जा रहे हैं तो अपना लूज क्लोथ्स आप पहन के जाइए और आ, सामने से ओपन रखना पड़ेगा क्योंकि आपका ECG लीड्स लगेंगी सामने। तो मोस्ट ऐसे हल्के क्लोथ्स और मोस्ट लाइकली हॉस्पिटल या जहाँ भी डायग्नोस्टिक सेंटर आप जहाँ कराएंगे वहाँ आपको चेंज कराया जाएगा। तो और फिर ECG लीड्स आपके बॉडी में अप्लाई किया जाता है और इस टेस्ट में आपको फिर ECG test के दौरान लिया जाएगा और ये टेस्ट आपका किसी टेक्नीशियन या डॉक्टर के सुपरविजन में होता है। साथ ही साथ ये एडवाइस किया जाएगा कि आप कोई अपना अटेंडेंट या तीमारदार साथ में लेके जाएं, क्योंकि सिंस ये exercise बेस्ड टेस्ट है तो कहीं ना कहीं हो सकता है कोई ना कोई हो सकता है, मतलब there are less chances but there are chances कि थोड़ा बहुत कोई हो सकता है कार्डियक इवेंट आपका फ्लेयर कर जाए, तो किसी के साथ अटेंडेंट लेके जाएं। और जो आपकी जो मेडिसिन, अगर आप कोई heart रिलेटेड या नॉन heart रिलेटेड मेडिसिन ले रहे हैं तो वो टेस्ट के पहले अपने डॉक्टर से जो वहाँ पर टेस्ट कर रहा होगा उससे डिस्कस कर लें कि क्या ये मेडिसिन ले सकते हैं या डिसकंटिन्यू करनी है। तो बहुत सारी ऐसी मेडिसिन होती हैं जो ECG को चेंज वगैरह करती हैं, तो वो कई बार हो सकता है आपको बोला जाए ना लेने के लिए, हो सकता है बोला जाए रूटीनली आप मेडिसिन ले लें। एक बार मेडिसिन का रिव्यू कराना अपना जो ट्रीटिंग डॉक्टर है या फिर जो टेस्ट करने वाला डॉक्टर है उससे डिस्कस कर लेना इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें बेसलाइन में ECG लिया जाएगा आपका, बेसलाइन में blood pressure नापा जाएगा, ECG लिया जाएगा, फिर आपका ECG जो है डॉक्टर या टेक्नीशियन स्टडी करेगा। अगर वो ओके है, अगर उसमें ऑलरेडी चेंजेस हैं heart रिलेटेड, तो ये टेस्ट वहीं पे अबॉर्ट कर दिया जाएगा, नहीं किया जाएगा। अगर आपका ECG ठीक है, ठीक है, तो फिर आप blood pressure वगैरह सब ठीक है तो आगे प्रोसीड किया जाएगा। और बेसलाइन ECG इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि कई बार पहले से ही कुछ ECG में चेंजेस हो रहे होते हैं, तो जो फाइनल रिपोर्ट है वो बेसलाइन ECG को मिला के मैच करके, मतलब जो आप exercise करके स्ट्रेस दिया गया heart पे और जो बेसलाइन ECG हुआ वो दोनों को मैच करके ही रिपोर्ट बनेगी। तो दोस्तों फिर क्या किया जाता है, इसमें आपको एक टारगेट जिसको बोलते हैं, काफी कॉमन है TMT में, एक टारगेट heart rate अचीव करना होता है। तो वो क्या होता है, ठीक है, तो जो जैसे 220 माइनस एज, फॉर एग्जांपल आप 50 साल के हैं तो 170 आपका टारगेट heart rate आपको exercise करके, भाग के, रनिंग करके 170 जो है वो आपका टारगेट है, बट उसका 85% या ऊपर आपको अचीव करना है। फॉर एग्जांपल अगर आप 40 साल के हैं तो 220 माइनस 40 180 हो गया और उसका 85% समवेयर अराउंड 150 हो गया, तो आपको during the test 150 का heart rate अचीव करना होगा। और मोटा मोटा ये भी समझ लें कि अगर ये आप अचीव कर ले रहे हैं विदाउट एनी सिम्टम्स, यानी कि बिना कोई चेस्ट में पेन हुए, बिना कोई मेजर प्रॉब्लम हुए, तो आपका TMT Test नेगेटिव आएगा।
तो दोस्तों इसको टेस्ट को जब स्टडी करने के लिए प्रोटोकॉल बनाया गया था, ब्रूस प्रोटोकॉल, और फिर उसको मॉडिफाइड ब्रूस प्रोटोकॉल करके बना दिया गया था। यह है ब्रूस प्रोटोकॉल, एक डॉक्टर थे जिन्होंने काफ़ी पहले ये प्रोटोकॉल बनाया था और TMT Test की शुरुआत करी थी। इसको बाद में मॉडिफाइड ब्रूस कुछ नहीं है, क्योंकि अब पहले तो लोग जो लाइफस्टाइल थी वो थोड़ी एक्टिव थी, अभी थोड़ी सी सेडेंटरी लाइफस्टाइल है। तो ब्रूस प्रोटोकॉल कुछ ऐसे पेशेंट हैं जो एल्डरली हैं या वो बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते, तो उनके लिए थोड़ा सा आसान कर दिया गया, जिसको बोलते हैं मॉडिफाइड ब्रूस प्रोटोकॉल। तो ये टेस्ट में कई तरह की स्टेजेस होती हैं, ठीक है। स्टेजेस कैसे हैं, तीन तीन मिनट की स्टेजेस बनाई गई हैं। करीब आपका टेस्ट बारह से पंद्रह मिनट चलेगा, ठीक है। ये देखिए अट्ठारह मिनट तक यहाँ चल रहा है। इसमें आपको स्पीड बता दी जाएगी, इतने माइल्स पर आवर या इतने किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आपको चलना है। मतलब फॉर एग्जाम्पल ये आपका जो स्टेज फाइव है, इसमें फाइव माइल्स पर आवर करीब वन पॉइंट सिक्स मल्टीप्लाई करना होता है, करीब एट किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आपको करीब तीन मिनट तक चलना पड़ेगा, ठीक है। अगर समझने के लिए कई बार आप treadmill पे चलते भी होंगे तो उसमें भी seven, seven point five, eight, eight point five, nine, nine point five तक रीडिंग आती है, वो किलोमीटर पर आवर की रीडिंग होती है। तो करीब इतना आप मतलब इसलिए बता रहा हूँ कि एक्सर्शन इतना है, मतलब आपको इतना मेंटली प्रिपेयर्ड होना है कि इतनी स्पीड और उसके ऊपर तो सिक्स माइल्स पर आवर चलना है, ठीक है। तीन मिनट तक चलना है आपको। ये स्टेज फाइव पे, मतलब धीमे धीमे ग्रेजुअली आपका बढ़ता जाएगा, स्पीड आपकी बढ़ती जाएगी। ग्रेडिंग क्या है, ग्रेडिंग इंक्लिनेशन है, जो मैं बता रहा था, स्लोप, स्लोप आपका बढ़ता जाएगा। तो आप मोटा मोटा समझिए स्टेज फाइव में आपको एट किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलना है, तीन मिनट तक चलना है, वो भी एक स्लोप पे। तो इतना फिजिकली एक्सर्टिंग ये टेस्ट होता है, तो ये मेंटली प्रिपेयर होके जाएंगे आप। और इसलिए चलना होगा तो I would say कि स्पोर्ट्स शूज, जो जूते अच्छे जूते हैं, स्पोर्ट्स शूज यूजुअली आपको सेंटर पे या जहाँ पे हो रहा होगा वहाँ भी प्रोवाइड करा जाएंगे, बट अगर आप अपने अच्छे स्पोर्ट्स शूज पहन के जाएं तो मतलब आप मान के चलिए आपको पूरा वर्कआउट करने जाना है, ठीक है, तो अच्छे स्पोर्ट्स शूज लेके आप जाएंगे। उसी प्रकार ये मॉडिफाइड ब्रूस प्रोटोकॉल है, तो जो एल्डरली हैं, सेडेंटरी हैं, उसमें थोड़ा थोड़ा आसान कर दिया गया है, जो ये स्पीड है वो थोड़ी थोड़ी कम कर दी है। जहाँ ये फाइनल स्टेज में सिक्स थी, यहाँ पे फाइव कर दिया गया है, ठीक है। और लंबा ड्यूरेशन भी नियर अबाउट वही, इसमें भी बारह से पंद्रह मिनट का है। तो दोस्तों क्या इसमें इस दौरान आपका ECG रेगुलरली जब आप ये सब एक्टिविटी कर रहे होंगे इस दौरान आपका ECG रिकॉर्ड हो रहा होगा, ठीक है। तो क्या ECG में हम लोग क्या चीज देखते हैं जो इशारा करती है कि हमारे हार्ट में ब्लॉकेज है, ठीक है। तो ये ECG है, तीनों पॉजिटिव केस हैं, ठीक है। तो ये जो चीज है यहाँ पे जो ये जो ऊपर की तरफ जो जा रहा है, यूजुअली ये जो चीज है ये फ्लैट होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ये यहाँ कहीं होना चाहिए था, ठीक है। तो इसको एसटी चेंजेस बोलते हैं, ये एसटी वेव होती है, अगर कोई मेडिकल का सुन रहा है तो ही और she might be aware. तो इसमें ये जो है एसटी में चेंजेस है, यहाँ पे आपका एसटी जो है धीमे से ऊपर जा रहा है, यहाँ पे आपका एसटी नीचे है, यहाँ पे आपका एस टी धीमे से ऊपर से नीचे जा रहा है। तो ये सारे अगर एस टी चेंजेस हैं आपके ECG में तो ये सजेस्ट कर रहा है कि आपको heart में सिग्निफिकेंट ब्लॉकेज है और आपको फिर उसका नेक्स्ट स्टेप या तो सीटी कोरोनरी एंजियोग्राफी कराएं या तार वाली एंजियोग्राफी जिसको कैथ एंजियो बोलते हैं वो कराएं, तो आगे नेक्स्ट डिसीजन आपको मिलेगा। तो ये इशारा है TMT पॉजिटिव। TMT भी ऐसे ही इंटरप्रेट किया जाता है, इधर नेगेटिव होता है या पॉजिटिव होता है या इनडिटर्मिनेट होता है, ठीक है। पॉजिटिव TMT सजेस्ट कि आपके heart में सिग्निफिकेंट ब्लॉकेज है, यानी कि सत्तर से परसेंट के ऊपर आपका ब्लॉकेज है। और दोस्तों इसमें फिर और भी स्कोरिंग हो गया, आप मतलब कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार कि ड्यूक स्कोरिंग दे दिया रिपोर्ट में, ठीक है, तो उस, उसको भी एक्सप्लेन करने के लिए मोटा मोटा ड्यूक treadmill स्कोर भी होता है। इसमें कुछ नहीं करते हैं, कितना आपने exercise किया ब्रूस प्रोटोकॉल के तहत, और ये फॉर्मूला है, कितना एस टी डेविएशन हुआ जो मैं दिखा रहा था, एस टी चेंजेस जो मैं दिखा रहा था, कितना एम एम में नापा जाता है, कितना ऊपर नीचे कितना चेंजेस हो गया। और एंजाइना इंडेक्स होता है, उसमें कुछ नहीं है। एंजाइना यानी कि आपको टेस्ट के दौरान जीरो स्कोर है अगर कोई एंजाइना नहीं हुआ, थोड़ा सा एंजाइना हुआ, थोड़ा सा चेस्ट में दर्द हुआ, बट आप काम करते रहे। और दो स्कोर तब मिलेगा जब आपको इतना सिवियर सिग्निफिकेंट एंजाइना होगा कि आप टेस्ट ना कर पाए। उसके बेसिस पे स्कोर ये फॉर्मूला उसके बेसिस पे निकाल लेंगे। फिर ये तीन फाइव जो ड्यूक treadmill स्कोर है तीन पार्ट में, हाई, मॉडरेट और लो रिस्क ऑफ, रिस्क ऑफ क्या, risk of cardiac event, coronary artery disease का बता देगा, ठीक है, स्कोरिंग के बेसिस पे। और सर्वाइवल भी बता देगा। फॉर एग्जांपल लो रिस्क है तो 99% सर्वाइवल, 4 ईयर सर्वाइवल है ऑफ एनी कार्डियक पैथोलॉजी। तो दोस्तों uh, मैं उम्मीद करता हूँ आपको कंसाइज था। treadmill Test थोड़ा सा बहुत काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है तो टॉपिक है, बट मैंने इसको इजी करने के लिए uh, जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वही आपके साथ डिस्कस करी हैं, और मुझे लग रहा है आपके काफ़ी कॉन्सेप्ट्स इस टेस्ट से रिलेटेड क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के आप पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप सब हेल्दी होंगे, अच्छे होंगे। फ्रेंड्स अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ऐसी और भी मेडिकल रिलेटेड अपडेट्स आपको टाइमली मिलती रहें। Friends, stay healthy, stay happy, keep your heart safe.